अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पर वेलकम कहती हूँ। आज के इस वीडियो के अंदर हम जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं that is mimicry, जो कि Homi K Bhabha का कॉन्सेप्ट है and it is very important concept. इसको हमने कवर करना है आज इस लेक्चर के अंदर। तो इन सिंपल वर्ड्स mimicry क्या होता है, mimicry की उर्दू क्या होती है? नकल करना, ठीक है, यानी कि किसी की नकल करना इज़ नोन एज mimicry. वो कहता नहीं वो बंदा मेरी नकलें उतार रहा है, वो बंदा मेरी कॉपी कर रहा है, दैट इज़ mimicry, वो mimicry कर रहा है, ठीक है। तो जो mimicry करता है वो कौन होता है? मिमिक मैन होता है, कॉपी करने वाला आदमी। अब mimicry का मतलब होता है नकल करना। तो हमारा जो सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट है Postcolonial Studies। तो Postcolonial Studies में mimicry क्या होगा? इसमें भी कॉपी ही किया जाएगा। कॉपी किसको किया जाएगा? क्योंकि पोस्ट कॉलोनियल बात है तो इट मीन ज़रूर यहाँ पे कॉलोनाइज़र एंड कॉलोनाइज्ड की बात की गई है। कॉलोनाइज़र कौन है? वेस्ट वाले। कॉलोनाइज्ड कौन है? जिनको वेस्ट ने अपने अंडर लिया, जिनको कंट्रोल किया। फॉर एग्जाम्पल हम बात कर लेते हैं सब कॉन्टिनेंट की, बहुत बड़ी एग्जाम्पल है वो। अब सब कॉन्टिनेंट में इंडियन मुस्लिम सारे ही रह रहे थे, ऐसा ही था। वहाँ पे कौन आ गए जी? अंग्रेज़ आ गए। अंग्रेज़ ने क्या किया, उन सबको कॉलोनाइज्ड कर दिया, अपनी पावर के अंडर ले लिया। ऐसा ही हुआ था। तो जो अंग्रेज़ आए वो कॉलोनाइज़र हुए और जिनको अपनी पावर के अंडर लिया वो कॉलोनाइज्ड हुए। सब कॉन्टिनेंट के लोग सारे के सारे उस टाइम पे कॉलोनाइज्ड हो गए थे, ठीक है। तो mimicry जो है ना, यहाँ पे दिखाया गया है कैसे जो कॉलोनाइज्ड पीपल थे वो कॉलोनाइज़र को कॉपी करते थे, कैसे जो कॉलोनाइज्ड पीपल हैं वो कॉलोनाइज़र को कॉपी करते हैं, कैसे अफ्रीकन पीपल हैं, कैसे जो दूसरे नेटिव लैंड के रहने वाले लोग हैं वो वेस्ट को कॉपी करते हैं, ठीक है। तो इन सिंपल वर्ड वेस्ट को कॉपी करना इज़ नोन एज mimicry. अब mimicry जो है ना, इसके बारे में इंटरेस्टिंग बात बताऊं मैं आपको कि इसको नेगेटिव वर्ड और पॉजिटिव वर्ड दोनों कॉन्टेक्स्ट में लिया जाता है, ठीक है। इसकी नेगेटिव कॉनोटेशन भी है, इसकी पॉजिटिव कॉनोटेशन भी है। फॉर एग्जाम्पल जब अर्ली एजिस की बात की जाए, कोई स्टार्टिंग पे वेस्ट को कॉपी करता था, अगर वो एक ब्राउन फैमिली से बिलोंग करता हुआ था पर्सन, तो उसको कोकोनट कहा जाता था, यानी कि बाहर से ब्राउन अंदर से गोरा। कैसा, इसका मतलब क्या है कि वो अपने कल्चर के साथ साथ वेस्ट के कल्चर को भी फॉलो कर रहा है, ठीक है। और ऑन द अदर हैंड अगर कोई ब्लैक पर्सन कॉपी करता था वाइट को, उनके नॉर्म्स, उनके एथिक्स को, तो उसको ओरियो कहा जाता था। और ये कोई इतनी भी पुरानी बातें नहीं हैं, ये ताज़ा ताज़ा ही बातें हैं कि मीन्स जब नेगेटिव कॉनोटेशन की बात की जाए तो mimicry में ये ये कॉन्सेप्ट भी आ जाते हैं कि ब्राउन मैन को कोकोनट कहा जा रहा है, ब्लैक मैन को ओरियो कहा जा रहा है। और mimicry का इन सिंपल वर्ड्स में मीनिंग क्या है? टू कॉपिंग वेस्ट, वेस्ट को कॉपी करना।
यानी अपने कल्चर के साथ साथ बाहर के जो कल्चर है, वेस्ट का जो कल्चर है, उसको भी कॉपी करना शुरू कर देना। Someone who has travel to West and return home with seemingly transformed. ठीक है, एक मिमिक मैन कौन होता है और mimicry क्या होता है कि कोई ऐसा पर्सन जो वेस्ट में गया, उनके साथ उसने रहना शुरू किया और जब वो वापस आया तो वो हम लोगों को थोड़ा बहुत ट्रांसफॉर्म नज़र आया। सलवार कमीज़ पहनता था, पैंट शर्ट पहनना शुरू कर दी, बियर्ड थी, क्लीन शेव हो गया, ठीक है, दुपट्टा लेती थी, बाल स्ट्रेट होने शुरू हो गए, दुपट्टा उतर गया। मीन्स उसने वेस्ट के कल्चर के कोई ना कोई एथिक्स, नॉर्म्स, हैबिट्स, अजम्पशंस, कुछ ना कुछ वैल्यूज़ उनको अडॉप्ट कर लिया हुआ है, अपने अंदर वो ले आया है। कौन? वो पर्सन जो कि वेस्ट में गया था, ठीक है। मीन्स अगर हम वेस्ट में नहीं भी जाते, अपनी करंट स्टेटस की बात करें, पोजीशन की बात करें, जिस जगह हम रह रहे हैं, तो हम भी mimicry करते हैं। कैसे? हम लोग भी जो वेस्ट है उनके कल्चर को कॉपी करने की कोशिश करते हैं, उनके एक्सेंट को कॉपी करने की कोशिश करते हैं, उनके लैंग्वेज को कॉपी करने की कोशिश करते हैं, इवन उनके ड्रेसिंग को कॉपी करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अपने कल्चर, अपने नॉर्म्स, अपने वैल्यूज से हट चुके हुए हैं हम लोग भी, ठीक है। तो ये है mimicry करना, ठीक है। जैसे हमारी नेशनल लैंग्वेज उर्दू है एंड मेरे चैनल का नाम क्या है? English Literature, ठीक है। हमारे इस चैनल का नाम है English Literature, जहाँ पे आप आके लेक्चर सुन रहे हैं। और सुन कौन से रहे हैं? इंग्लिश के। क्यों? हम English Literature पढ़ रहे हैं। तो it means we are copying, हम कॉपी कर रहे हैं वेस्ट को, हम उनकी लैंग्वेज को पढ़ रहे हैं, ठीक है। Mimicry समझ आ रहा है आपको कि टू कॉपिंग वेस्ट, वेस्ट को कॉपी किया जा रहा है। मैंने बताया इसकी नेगेटिव कॉनोटेशन भी है, बता चुकी हूँ आपको। अब पॉजिटिव कॉनोटेशन क्या है इसकी? पॉजिटिव कॉनोटेशन ये हमारे पास Homi K Bhabha लेके आया था कि mimicry जो है वो हर टाइम बैड नहीं होती, नेगेटिव नहीं होती, it has some positive connotations too. Homi K Bhabha अपने essay of Mimicry and Man के अंदर लिखते हैं कि mimicry जो है वो समटाइम्स अनइंटेंशनली सबवर्सिव होती है, यानी ये जो है ना अनइंटेंशनली किसी चीज़ को डिस्ट्रॉय कर देती है और एक नया चेंज लेके आती है। और पावर के जितने भी सिंबॉलिक एक्सप्रेशंस हैं, mimicry उनकी आर्टिफिशियलिटी को भी एक्सपोज करती है। मतलब mimicry एक काइंड ऑफ परफॉर्मेंस है। जैसे कि in other words, an Indian desiring to mimic the English becomes obsessed with some particular codes and associated with Englishness. यानी यहाँ पे सबवर्सिवनेस भी आ गई हमारे पास और परफॉर्मेंस भी आ गई कि एक इंडियन है या एक पाकिस्तानी है, वो इंग्लिश सीखना चाहता है, मिमिक करना चाहता है, तो क्या करता है, वो ऑब्सेस्ड हो जाता है उनके कुछ कोड्स के साथ। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि ब्रिटिश कॉलोनियल की ऑब्सेशन थी सोला टोपी के साथ, सोला टोपी जो कि एक स्पेनिश टोपी थी।
तो वो बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो गए थे, मिमिक करना चाहते थे और मिमिक करते थे उस सोला टोपी को, ठीक है। और मैं इसी कॉन्सेप्ट को और सिंप्लीफाई करके अगर आपको बताऊं तो Homi K Bhabha कहते हैं mimicry एक ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू जो कॉलोनाइज्ड सब्जेक्ट होते हैं वो रिप्रोड्यूस्ड होते हैं as almost the same but not quite. Reproduced होना यानी कि कॉलोनाइज जो है वो कॉपी करते हैं कॉलोनाइज़र को और वो अपने आप को उनकी सेम कॉपी बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो सेम होते तो हैं बट नॉट क्वाइट, बिल्कुल उन जैसे नहीं होते। ये करते हैं ये कॉलोनाइज़र के जो कल्चर होता है, उनका बिहेवियर होता है, उनके मैनर्स, उनके वैल्यूज़ जो होते हैं ना, वो कॉपी करते हैं। और जब उनको कॉपी करे तो सेम टाइम उनको मॉकरी भी कर रहे होते हैं, उनको मेनास भी कर रहे होते हैं, मतलब सेम टाइम उनको कॉपी भी कर रहे हैं, सेम टाइम उनका मजाक भी उड़ा रहे हैं। अगर आपने बर्न्ट शेडोज़ पढ़ा हो, नहीं पढ़ा तो लाजमी पढ़िएगा, उसका मैंने समरी का लेक्चर बनाया हुआ है, अगर आपको चाहिए हो तो मुझे कमेंट में बता दीजिएगा, मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूँगी, ठीक है। आपने रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट पढ़ा हो तो आपने उसमें भी देखा होगा कि सेम टाइम पे जहाँ वो कॉपी कर रहा है वेस्ट कल्चर को, ऑन द अदर हैंड वहाँ पे सज्जाद का करेक्टर बर्न्ट शेडोज़ के अंदर एंड चंगेज़ का करेक्टर रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट के अंदर मॉकरी भी कर रहा है, मजाक भी उड़ा रहा है उनके जो कल्चर है, उनकी जो लैंग्वेज है, उनके जो एथिक्स हैं उनका। तो स्क्रीन पे देखें, the copying of the colonizing culture, behaviour, manners and values by the colonized contains both mockery and a certain menace, so that mimicry is at once resemblance and menace. फिर है mimicry reveals the limitation in authority of colonial discourse almost as though colonial authority inevitably embodies the seeds of its own destruction. और इन सिंपल वर्ड्स, मतलब to cut off, sorry, to cut the long discussion in short words मैं आपको बताऊं कि mimicry क्या होता है, जिसमें एक पर्सन वेस्ट के कल्चर को, वेस्ट की लैंग्वेज को कॉपी करना शुरू कर देता है। इट मीन्स वो mimicry कर रहा है, जैसे कि पैंट शर्ट पहनना, इंग्लिश लैंग्वेज बोलना, उनकी ड्रेसिंग, उनका पिज़्ज़ा हम लोग खाते हैं, पास्ता हम लोग खाते हैं, मतलब जो भी है जो हमारे कल्चर का पार्ट है, हमने दूसरे कल्चर के पार्ट को अडॉप्ट किया हुआ है, दैट इज़ mimicry. क्लियर? और Postcolonial कॉन्टेक्स्ट में अगर बात की जाए, mimicry जो है इसमें कॉलोनाइज़र को कॉपी करना है एंड वेस्ट को कॉपी करना आता है, उनके कल्चर, उनके एथिक्स, उनके नॉर्म्स को कॉपी करना आता है। सिंपल कॉन्सेप्ट ये था। तो आई होप कि आपको ये कॉन्सेप्ट जो है mimicry का क्लियर हो चुका होगा। Thank you for watching this video. Video पसंद है वीडियो को लाइक भी करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Stay tuned with us, take care.